एक गांव की बात है, जहां के छोटे बच्चे वहां के खूबसूरत खेतों में खेलते थे। एक दिन उन्हें एक जादुई पेड़ मिला, जिस पर रंग बिरंगे फल थे। पेड़ ने उन्हें बताया कि वे जो भी फल खाएंगे, उसमें एक विशेष गुण होगा। बच्चों ने एक एक करके विभिन्न फलों को चखा और हर बार नए गुणों का मजा लिया। किसी एक फल में हंसी का गुण था, तो किसी में मधुर गीत गाने का गुण था। एक दिन उन सभी ने मिलकर एक सुपर मस्ती का आयोजन करने का निर्णय लिया। उन्होंने सभी विशेष फलों को एकत्र किया और बना दी एक रंग बिरंगी सब्जी। जब सब बच्चों ने वह सब्जी खाई तो हर किसी को अपना अपना मस्ती गुण मिला। इस रूप में बच्चों ने उस जादुई पेड़ के साथ एक अनमोल और आनंदमयी यात्रा मनाई, जो उन्हें सच्चे दोस्तों के साथ बंधन में जोड़ने में सफल रही।